नमस्कार दोस्तों, फिर से स्वागत है आपका एक नई वीडियो के साथ। दोस्तों इस वीडियो में आपको बताने वाली हूँ tecno spark 7 pro में आप यहाँ पे आ, कैमरा की सेटिंग कैसे कर सकते हैं। तो यहाँ पे जब आप कैमरा ओपन करते हैं तो यहाँ पे इस टाइप का ऑप्शन आता है। तो यहाँ पे इसकी सेटिंग करनी है तो यहाँ पे आपको फोर्टी एट मेगापिक्सल का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। अगर आपको यूज़ करना है तो यहाँ पे आप क्लिक कर सकते हैं और यहाँ से रेशियो चेंज कर सकते हैं, फुल स्क्रीन कर सकते हैं या फिर फोर इस टू थ्री कर सकते हैं, वन इस टू वन कर सकते हैं। इस टाइप से आप यहाँ पे रेशियो चेंज कर सकते हैं। एच डी आर मोड यहाँ पे आप ऑटोमेटिकली रहने दे सकते हैं या फिर हमेशा ऑन रखेंगे तो यहाँ पे क्लिक कर लेंगे, अगर ऑफ़ करना है तो आप इस पर क्लिक कर लेंगे। यहाँ पे आपकी फ्लैश लाइट आ जाती है तो यहाँ पे फ्लैश लाइट आप ऑटोमेटिकली भी कर सकते हैं या फिर हमेशा ऑन रखनी है तो यहाँ पे आप इस पर क्लिक कर सकते हैं या फिर इस पर ऑफ़ कर सकते हैं क्लिक करके। ठीक है, तो ये फ्लैश लाइट हो गया और यहाँ पे आपका फ़िल्टर आ जाता है। इस टाइप से आप फ़िल्टर चेंज कर सकते हैं, अलग अलग फ़िल्टर आपको देखने को मिल जाते हैं। जो फ़िल्टर लगाएंगे उसी फ़िल्टर में आपकी फ़ोटो खींचेगी। ठीक है, यहाँ तो ये वाली सेटिंग हो गई। अब यहाँ पे अंदर की सेटिंग कर लेते हैं। तो सेटिंग पे जाने के बाद यहाँ पे मैं आपको बता देती हूँ कि दो सेटिंग होती है, एक वीडियो की और एक आपकी कैमरा की। तो जो सेटिंग आप करेंगे तो वो हर जगह अप्लाई हो जाती है आपकी, चाहे वो आपका स्लो मोशन है या कोई सा भी मोड है। ठीक है, तो ये जनरल सेटिंग होती है, सबके लिए होती है। आपका यहाँ पे शटर साउंड आ जाता है, यानी कि जो कैमरा से फ़ोटो खींचते हैं तो उसमें साउंड देखने को मिलता है ना, क्या क्लिक क्लिक करके। तो अगर आपको साउंड नहीं पसंद है तो यहाँ से ऑफ़ कर सकते हैं। यहाँ पे ग्रिड लाइन होती है, ग्रिड लाइन यहाँ पे ऑन करके जब आप फ़ोटो लेते हैं तो यहाँ पे आपकी स्क्रीन पे लाइंस आ जाती हैं। ये इस वजह से होती है ताकि यहाँ पे ना जब आप फ़ोटो लें तो उसका एंगल सीधा हो। तो यहाँ पे कोई भी ऑब्जेक्ट है, मान लीजिए वो यहाँ पे टेढ़ा मेढ़ा है, तो यहाँ पे कैमरे के अकॉर्डिंग उसको यहाँ पे आप कैमरा इस टाइप से इस टाइप से ऐसे करके सीधा पोजीशन पे करके आप फ़ोटो ले सकते हैं। ये ग्रिड लाइन होती है आपकी, तो यहाँ से आप इसको ऑन ऑफ कर सकते हैं। आई ऑटो फोकस आप ऑन रहने देंगे ताकि आपकी आईज़ पे ये फोकस करे। और लोकेशन आपको ऑन रखना है तो ऑन कर लीजिए, ऑफ करना है तो यहाँ पे ऑफ कर सकते हैं लोकेशन को। ठीक है, और कस्टम वॉल्यूम की, जब आप यहाँ पे वॉल्यूम की होता है, इसको दबाने के साथ आपका क्या होना चाहिए, फ़ोटो खींचनी चाहिए या फिर जूम होना चाहिए। तो यहाँ पे मैंने शटर कर रखा है तो यहाँ पे फ़ोटो खींचेगी अगर आप यहाँ पे वॉल्यूम बटन दबाएंगे तो। और टच कैप्चर, अगर यहाँ पे स्क्रीन पे कहीं पे भी आप टच करके फ़ोटो लेना चाहते हैं तो आप इसे ऑन कर सकते हैं। और ये वाटर मार्क आप यहाँ पे लगा सकते हैं इस टाइप से क्लिक करके, तो यहाँ पे वो आपका मॉडल नेम दिखाएगा फ़ोटो के नीचे। और यहाँ पे पिक्चर साइज़ पे क्लिक करके यहाँ पे आप कितने साइज़ में पिक्चर लेना चाहते हैं वो आप यहाँ पे सेट कर लेंगे, इतना या फिर इतना, ठीक है, और या फिर इतना। ये रेशियो दिख जाता है ना यहाँ पे four is to three, one is to one, twenty is to nine, ठीक है। और इसके बाद यहाँ पे डिले कैप्चर पे क्लिक करके यहाँ पे अगर टाइमर सेट करना चाहते हैं तो टाइमर आप लगा सकते हैं, अदरवाइज़ इसको ऑफ कर लेंगे। तो जैसे कि टाइमर आ जाता है ना वन टू थ्री, इसके बाद फ़ोटो क्लिक होती है। इस टाइप से आप यहाँ पे टाइमर लगा सकते हैं। और स्माइल शॉट पे आप क्लिक करके स्माइली वाला जो फेस होता है वो डिटेक्ट कर लेता है और उसकी फ़ोटो काफ़ी अच्छी आती है इसको ऑन करने से। ए आई पोर्ट्रेट इन्हेंसर आप ऑन करके यहाँ पे इसके शार्पनेस और ब्लरी चीज़ बढ़ा सकते हैं। जो आपका बैकग्राउंड में ब्लर होता है ना, वो आपका इंक्रीज़ हो जाता है और जो चीज़ होती है, ऑब्जेक्ट होता है, वो शार्प हो जाता है। यहाँ पे ये इन्हेंसर आप यूज़ कर सकते हैं। और फिंगरप्रिंट सेंसर शटर डाउन का ऑप्शन ये होता है कि यहाँ पे जब ऑन करके आप फ़ोटो लेते हैं ना, ये आपने ऑन कर दिया, मान लीजिए फिंगरप्रिंट आपने ऐड कर रखा है ऑलरेडी, तो फिंगरप्रिंट जैसे टच करेंगे तो आपकी फ़ोटो आ जाएगी। आप देख सकते हैं कि ये देखिए फिंगरप्रिंट टच करने के साथ ही आपकी फ़ोटो आ रही है। तो ये ये वाला ऑप्शन है। और बाकी आपने सेटिंग कुछ अलग कर दी है, गलत वलत कर दी है, तो यहाँ पे रिस्टोर डिफ़ॉल्ट कर देंगे तो यहाँ पे रीसेट हो जाएगा, ताकि आप यहाँ पे जो सिस्टम की तरफ से सेटिंग दी जाती है वैसी ही हो जाए, ठीक है। ये तो होगी जर्नल सेटिंग और कैमरे की सेटिंग। और अब बात रही वीडियो मोड की, तो वीडियो मोड पे आप जाएंगे और यहाँ पे ऊपर आपको ऑप्शन देखने को मिल जाएगा इस टाइप से वीडियो ब्यूटी का, या आप ऑन कर देंगे तो वीडियो जब लेंगे तो यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा, मतलब बहुत ही ज़्यादा अच्छी आएगी, ब्यूटी आएगी उसके अंदर इसको ऑन करने से। और यहाँ पे आपका फ्लैश लाइट आ जाता है और यहाँ पे क्लिक करके आपका बुके इफ़ेक्ट जो है इनेबल हो जाता है। बैकग्राउंड की चीज़ें आपकी थोड़ी थोड़ी ब्लर देखने को मिल जाती है, ठीक है। और यहाँ से आप इसका पिक्सल चेंज कर सकते हैं, टू के की चाहिए आपको या फिर एक हज़ार अस्सी पी की चाहिए या फिर सात सौ बीस पी की, या आप यहाँ पे चेंज कर सकते हैं अपने अकॉर्डिंग। और यहाँ पे आप सेटिंग पे जाएंगे तो शटर साउंड आपका यहाँ पे सेम आ जाता है और ये जर्नल सेटिंग सेम है, इसको आप छोड़ दीजिए जो आपको पिछली वीडियो में बताया था अभी, मतलब कैमरा वाले में, तो वो आपका सेम रहेगा। और यहाँ पे इस टाइप से आप चेंज करेंगे। वाटर मार्क ऑन करना चाहते हैं तो ठीक है, और ये फिंगरप्रिंट वाला भी सेटिंग सेम है। वीडियो सेटिंग यहाँ से शुरू होती है आपकी, वीडियो क्वालिटी पे क्लिक करेंगी तो वीडियो क्वालिटी मैंने बाहर से ही आपको बता दिया कितनी रखनी है आपको, तो ये यहाँ से भी आप सेट कर सकते हैं, वो हमेशा सेट रहेगी आपकी, ठीक है। और यहाँ पे अगर वीडियो की सेटिंग चेंज हो गई है तो रिस्टोर कर देंगे। बाकी ये फुल सेटिंग आपको बता दिया है, ये हर जगह के लिए अप्लाई हो जाएगी। तो इस टाइप से वीडियो या फिर कैमरा की सेटिंग आप कर सकते हैं। I hope guys ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आया होगा। इसी टाइप की और भी इंटरेस्टिंग वीडियोस देखने के लिए चैनल पर विजिट करते रहिएगा। चलिए मिलते हैं आपको एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।